देखो हम बात करते हैं acute cholecystitis की। तो सीधी सी बात है, इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट हमको ध्यान रखना है कि इसका जो it can be refer to the epigastrium में इसका पेन हो सकता है। इसके अलावा inferior angle of the right scapula वहाँ पे हो सकता है या फिर राइट शोल्डर में इसका पेन हो सकता है। बात करते हैं बोस साइन, ये क्या होता है? तो जब हम देखो क्या होता है कि pain in right upper quadrant can radiate to the right shoulder via phrenic nerve, इसको क्या कहते हैं हम? बोस साइन कहते हैं। पॉजिटिव मर्फी साइन क्या होता है? जब हम कोस्टल मार्जिन को डीपली पेल्पेट करते हैं एट राइट अपर क्वाड्रेंट और पर पेशेंट को बोलते हैं डीप ब्रेथ लेने के लिए, तो क्या होता है? पेन होता है जिसके कारण वो it forcing person to stop breathing in further, breathing in further. तो ये हो गया पॉजिटिव मर्फी साइन। बात करते हैं यूएसजी में क्या देखने को मिलता है, तो वॉल थिकनिंग देखने को मिलती है और पेरिकोलेसिस्टिक फ्लूइड देखने को मिलता है। हाइडा स्कैन की बात करें जिसकी फुल फॉर्म होती है हेपेटोबिलियरी शिंटियोग्राफी, हाइडा स्कैन। तो हाइडा स्कैन जो होगा वो fail to visualise gall bladder, क्यों? क्योंकि वहाँ पे क्या है, ऑब्स्ट्रक्शन है सिस्टिक डक्ट का। अब बात करते हैं एकैलकुलस acute cholecystitis क्या होता है। तो पहली बात तो ये दस परसेंट केसेस के अंदर ही देखने को मिलता है। ये सिर्फ इसके अंदर क्या होता है, एकैलकुलस मतलब कोई भी गालस्टोन जो होता है वो प्रेजेंट नहीं होता है। ये मोस्टली कहाँ देखने को मिलता है, हॉस्पिटलाइज्ड इंडिविजुअल्स में देखने को मिलता है। इसके लिए रिस्क फैक्टर है सेप्सिस, इम्यूनोसप्रेशन, डायबिटीज़ मेलाइटस, तो ये सब क्या है इसके रिस्क फैक्टर्स हैं। गालस्टोन इलियस की बात करते हैं, ये क्या होता है? तो इसमें क्या होता है, एक फिस्टुला फॉर्म होता है। फिस्टुला फॉर्म होता है जिसके कारण जो गालस्टोन होता है वो किसके अंदर आ जाता है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर आ जाता है। स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, अंदर आता है तो मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन कराएगा, हाँ, और इसी को क्या कहते हैं हम, गालस्टोन इलियस कहते हैं। गालस्टोन इलियस के अंदर रिगलर्स ट्रायड देखने को मिलता है। ये क्या क्या होता है ट्रायड के अंदर तीन चीज़ें। पहली चीज़ होती है न्यूमोबिलिया, ये आप देख सकते हो न्यूमोबिलिया। इसके अलावा स्मॉल बॉवल का ऑब्स्ट्रक्शन देखने को मिलेगा एब्सोल्युटली। इसके अलावा गालस्टोन देखने को मिलेगा outside the bladder. Rigler's triad के बाद में हम बात करते हैं कोलीडोकोलिथियासिस के बारे में। हाँ, पढ़े इसके बारे में। तो गालस्टोन जो होता है वो किस में है लॉज्ड इस बार, सीबीडी के अंदर, कॉमन बाइल डक्ट के अंदर। जो एंटेरिक बैक्टीरिया होते हैं जैसे कि इकोलाई हो गया या एंटेरोकोकस हो गया, वो कॉलोनाइज करते हैं बिलियरी सिस्टम को, ठीक है, और क्या कोज कराते हैं, असेंडिंग कोलेंजाइटिस। तो इस असेंडिंग कोलेंजाइटिस के अंदर दो चीज़ें ध्यान रखने की होती है, एक होती है चारको ट्रायड और एक होता है रेनॉल्ड्स पेंटाड। तो चारको ट्रायड की बात करें तो उसके लिए एक निमोनिक है चार्क, सी से चारको ट्रायड हो गया, एच से याद रखना है आपको हाइपरथर्मिया या फिर फीवर, ऐसे याद रखना है आपको, हम पढ़ने जा रहे हैं किसके बारे में, असेंडिंग कोलेंजाइटिस के बारे में। आर से याद रखना है राइट अपर क्वाड्रेंट पेन, और सी से होता है कलर चेंज, कलर चेंज मतलब येलो, जॉन्डिस। तो इसके ट्रायड में क्या क्या आता है, फीवर आ गया, right upper quadrant abdominal pain हो गया और जॉन्डिस हो गया। तो इसके लिए आपको यही याद रखना पड़ेगा, चार चार्क, चार्क बस। अगर इसके अंदर दो चीज़ें और दो जोड़ दी जाए, जैसे कि हाइपोटेंशन जोड़ दिया और कन्फ्यूज़न जोड़ दिया, तो ये बन जाता है रेनोल्ड पेंटेड। अब बात करते हैं कि जो कोलेडोकोलिथियासिस होता है, या और भाषा में कहा तो कॉमन बाइल डक्ट स्टोन, तो इसका क्लासिफिकेशन होता है। ये प्राइमरी स्टोन भी हो सकता है, सेकेंडरी भी हो सकता है, रिटेन स्टोन भी हो सकता है और रिकरेंट स्टोन भी हो सकता है। तो प्राइमरी स्टोन जो होता है वो ब्राउन कलर का होता है, और ये ब्राउन होता है तो ये किसका बना होता है, बाइल पिगमेंट का बना होता है। ये क्या होता है, डिनोवो होता है, मतलब फ्रेश, मतलब इसके पीछे कोई प्री, प्री एग्जिस्टिंग रीज़न नहीं रहा है, ये ऑटोमेटिकली किसके अंदर बना है, कॉमन बाइल डक्ट के अंदर बना है। सेकेंडरी स्टोन जो होते हैं वो कोलेस्ट्रॉल के बने होते हैं, इसलिए इन्हें कोलेस्ट्रॉल स्टोन भी कहते हैं। ये जो स्टोन होते हैं ये ओरिजिनेट करते हैं किसके अंदर, गाल ब्लैडर के अंदर, और फिर वहाँ से पास डाउन करते हैं टू कॉमन बाइल डक्ट। अब बात करते हैं रिटेन्ड स्टोन की, तो ये क्या स्टोन होते हैं, अगर हमें कॉमन बाइल डक्ट के अंदर स्टोन देखने को मिल रहा है within two years of history of cholecystectomy, तो वो रिटेन्ड हो गया। रिकरेंट की बात करें, if they are found more than after two years आपको मिलते हैं स्टोन किसके अंदर, कॉमन बाइल डक्ट के अंदर, तो उन्हें कहते हैं हम रिकरेंट स्टोन्स। और ये भी मोस्टली कौन से होते हैं, प्राइमरी होते हैं। और जो प्राइमरी होते हैं वो किसके बने होते हैं, ब्राउन स्टोन कहते हैं, जो कि बाइल पिगमेंट के बने होते हैं। क्रोनिक सिस्टाइटिस की बात करें तो इसके लिए एक हिस्टोलॉजिकल हॉलमार्क होता है जिसे कहते हैं हम रोकिटेंस्की एस्कोफ साइनस। होता क्या ये, herniation of gall bladder mucosa into muscular wall is known as Rokitansky Aschoff sinus. इसके अलावा ये जो क्रोनिक इन्फ्लेमेशन है गाल ब्लैडर का, it can lead to fibrosis and dystrophic calcification. ये जो डिस्ट्रोफिक कैल्सिफिकेशन है उसी को क्या बोलते हैं हम, पोर्सेलिन गैल ब्लैडर। और ये जो पोर्सेलिन गैल ब्लैडर होता है इसके एडिनोकार्सिनोमा में डेवलप होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। There is a higher risk of developing adenocarcinoma when you have a porcelain gall bladder. अब बात करें कोलेलिथियासिस, तो दो तरह के स्टोन होते हैं, कोलेस्ट्रॉल स्टोन होते हैं जो कि येलो कलर के होते हैं और मोस्ट कॉमन टाइप होता है। ये क्या होता है, रेडियो लूसेंट होते हैं, मीन्स आप इन्हें एक्सरे पे नहीं देख सकते हो। तो इसके कारण क्या होता है, या तो बाइल के अंदर कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा हो जाए या फिर बाइल के अंदर बाइल साल्ट बहुत कम हो जाए। तो ये दो रीज़न होते हैं कोलेस्ट्रॉल स्टोन फॉर्म होने के। रिस्क फैक्टर के लिए आप फोर एफ याद रखो। एफ से क्या हो गया, फीमेल के अंदर ये कुछ ज़्यादा ही होता है।
और एफ़ से क्या याद रखो फर्टिलिटी फर्टिलिटी से मतलब प्रेगनेंसी हो गया। और एफ़ से लो फेट मतलब ओबेसिटी हो गया। और एफ़ से फोर्टी याद रखो तो एज फोर्टी ईयर से अबव है। इसके अलावा ओसीपी भी एक रिस्क फैक्टर होता है। लेस कॉमन रिस्क फैक्टर की बात करें तो फाइब्रेट्स हो गया। ठीक है? अब हम बात करते हैं बिलीरुबिन स्टोन की। तो बिलीरुबिन स्टोन को black pigment black pigmented stone भी कहते हैं। इसके अंदर क्या होता है, जो बिलीरुबिन होता है वो कैल्शियम से बाइंड करके कैल्शियम बिलीरुबिनेट बनाता है, जो कि रेडियो ओपेक होता है। इसके लिए रिस्क फैक्टर क्या है? एक्स्ट्रा वेस्कुलर हीमोलिसिस, तभी तो बहुत ज़्यादा बिलीरुबिन हमको देखने को मिलेगा। हाँ, एक्स्ट्रा वेस्कुलर हीमोलिसिस जो कि हमको देखने को मिलती है सिकल सेल डिजीज़ में, बीटा थैलेसेमिया में भी देखने को मिलती है, हेरेडिटरी स्फेरोसाइटोसिस के अंदर भी देखने को मिलती है। ब्राउन पिगमेंट स्टोन जो होते हैं इसके लिए कल्प्रिट कौन कौन से होता है? इकोलाई होता है, एस्केरियासिस लुम्ब्रिकोइडिस होता है और क्लोनोरिकस, ये जो भी होता है इसका नाम जो भी है, ठीक है। सिम्टोमेटिक कब होगा? जब gall stone get lodged into cystic duct. Diagnosis की बात करें तो यूएसजी होता है और ट्रीटमेंट होती है इलेक्टिव कोलेसिस्टेक्टोमी। इसके अलावा अर्सोडीऑक्सीकोलिक एसिड भी दे सकते हो ट्रीटमेंट में। कॉम्प्लिकेशंस की बात करें गाल स्टोन की, गाल स्टोन की कॉम्प्लिकेशन बिलियरी कोलिक हो सकता है। देखो ये गाल ब्लैडर होता है, ये सिस्टिक डक्ट होती है, जब ये गाल स्टोन यहाँ से उठ के यहाँ पे आता है सिस्टिक डक्ट के अंदर तो बहुत ही तेज पेन होता है, उसी को बिलियरी कोलिक कहते हैं। अक्यूट और क्रॉनिक कोलेसिस्टाइटिस तो हो ही सकता है। इसके अलावा म्यूकोसील ऑफ गॉल ब्लैडर हो सकता है। म्यूकोसील ऑफ गॉल ब्लैडर क्या होता है? It results from prolonged obstruction of cystic duct. On examination gall bladder is palpable but non tender, कोई दर्द वर्द नहीं होता है। इसके अलावा बिलियरी ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, तो अक्यूट पेनक्रियाटाइटिस भी एक कॉम्प्लिकेशन है। तो ये सब क्या कॉम्प्लिकेशन है। लेप्रोस्कोपिक जब कोलेसिस्टेक्टोमी करते हैं तो कौन सी पोजीशन में ये परफॉर्म किया जाता है? रिवर्स ट्रेंडलनबर्ग पोजीशन के अंदर इसको परफॉर्म करते हैं।